नमस्कार, मैं Ashok Bahadre, राष्ट्रीय अध्यक्ष, Party of United Indians. साथियों, बीते पाँच सात दिनों से Rail कर्मचारी रेलवे के निजीकरण के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन हमारे देश का जो मीडिया है, मेन मेन स्ट्रीम मीडिया है, उस पर कहीं भी ये विरोध प्रदर्शन दिखाया नहीं जा रहा है, क्योंकि ये साले भड़वे दलाल चैनल मोदी के दलाल है, उसी की भाषा बोलते हैं, वो जो बोलता है वो दिखाते हैं, वो जो नहीं बोलता है वो नहीं दिखाते। ऐसे चैनलों पर बहिष्कार कर दो, देखना बंद कर दो, ताकि ये भी बर्बाद हो जाए, इनको भी कोई एडवर्टाइज नहीं मिले। और ये जो जाते हैं ना साले डिबेट करने के लिए, इन गधों को भी समझना चाहिए कि चैनलों पे जाना बंद कर देना चाहिए। खैर, ये जो निजीकरण हो रहा है, इसमें सिर्फ नुकसान क्या Rail कर्मचारियों का है जो वे विरोध कर रहे हैं? जी नहीं दोस्तों, इसका भुगतान Rail से सफ़र करने वाले हर यात्री को भुगतना पड़ेगा, पूरे देश को भुगतना पड़ेगा। जान है वो हमारी Rail, भारतीय Rail जान है हमारी, उसी के वजह से हमारा आवाजावा चलता है, चाहे लोगों का हो, यात्रियों का हो या आ, कोई माल का हो। वो अगर एक बार निजी हाथों चली गई तो मुश्किल हो जाएगा। ये लोग उसके माध्यम से देश को, यात्रियों को बहुत लूटेंगे। मुझे ताज्जुब होता है कि हमारे देश की जो मुख्य पार्टियां हैं, राजनीतिक पार्टियां हैं, जो कभी सत्ता में रहती है, कभी विरो-, विरोधी बनकर रहती है, वो सारे चुप बैठे हैं। जितने नेता हैं जो देश की बात करते हैं, वो हरामखोर सारे चुप है, क्योंकि ये भी सारे करप्ट है, ये पार्टियां भी सारी करप्ट है। इनको मालूम है कि हम अगर मोदी के खिलाफ या इस निजीकरण के खिलाफ या देश में जो जो बेचा जा रहा है उसके खिलाफ बात करेंगे तो हमारा करप्शन निकाला जाएगा, हमारे पीछे सीबीआई, ईडी लगाई जाएगी। और ये तो करप्ट है ही, देश जानता है, दुनिया जानता है। वो चाहे स्विस बैंक हो या विदेशों की दूसरी कोई बैंक हो, बैंक हो, इनके वहाँ पे पैसा पड़ा है जो सबको पता है। और यहाँ भारतीय में, भारत में भी कितनी निजी, कितनी चल अचल प्रॉपर्टी है, सब जानते हैं। इसी वजह से सारे चुप है। रहा जनता का सवाल, तो हमारा क्या संबंध है, है ना? हम भारतीय तो है नहीं, हम कोई दलित है, हम कोई मुसलमान है, कोई हिंदू है, कोई सिख है, कोई ईसाई है। तो जो बेचा जा रहा है वो हमारा थोड़ी बेचा जा रहा है। हम लड़ेंगे अपने हक के लिए, आरक्षण की बात आती है तो हम लड़ेंगे, लेकिन देश बेचा जा रहा है तो हम नहीं लड़ेंगे, क्योंकि वो हमारा उसमें संबंध ही नहीं है। देश तो किराए का घर है ना, यहाँ तो हम भाड़े से रहते हैं, हमारा क्या संबंध। आए दिन ये मोदी नीति आयोग के साथ मीटिंग करता है कि अब क्या बेच सकते हैं, अब क्या बेच सकते हैं, क्या साली ये देश चलाना है? हाँ, देश की एक एक व्यवस्था बेचे जा रहा है, तो इस तरह से देश चलाया जाता है। तेरे बाप ने बनाई थी ये Rail जो तू बेच रहा है।
जो जो प्रॉपर्टी तो बेच रहा है, तेरे बाप ने बनाई थी, क्या योगदान है तेरे पूरे परिवार का? हाँ, इस देश को बनाने के लिए, फ्रीडम दिलाने के लिए, बढ़ाने के लिए, प्रगति की उच्चतम सीमा पर ले जाने के लिए तेरे घर का और तेरा क्या योगदान है? तो बेच क्यों रहा है? ये तो साले एक शराबी की तरह हालत हो गई कि एक शराबी जैसे घर के बर्तन बेचता है, हाँ, बीवी का मंगलसूत्र बेचता है, शराब पीता है, अय्याशी करता है, उसी तरह हो रहा है ये तो। ये देश की एक एक प्रॉपर्टी बेचे जा रहा है। बीजेपी का एक ही फंडा है, बहुत सारा पैसा इकट्ठा करो, सबसे ज़्यादा फोकस इनका है पैसों पर। नोटबंदी से इन्होंने पैसा इकट्ठा कर लिया, जीएसटी से पैसा इकट्ठा कर लिया, अभी कोरोना का भी इन्होंने फ़ायदा उठा लिया, पीएम केयर फंड हो चाहे वर्ल्ड बैंक से छिहत्तर अरब का लोन लिया जाना हो, कुछ भी हो, लेकिन खर्चा कहाँ कर रहे, कितना कर रहे, किसी को कुछ पता नहीं। लेकिन ये लोग पैसा मजबूत इकट्ठा कर रहे ताकि देश के किसी को भी खरीद सके। और सचमुच इन्होंने सारी लोकतांत्रिक संस्थाएं अपने कब्जे में कर रखी है। आए दिन एमएलए एमपी को खरीदते हैं, हर बार बोली पैसों की बोली लगाए जा रहे हर चीज़ के लिए, सारा पैसा अंबानी अदानी के जेब में जा रहा है और पूरा देश नंगा हो रहा है, भिखारी हो रहा है। ख़त्म कर दिया इन्होंने, सारी देश की अर्थव्यवस्था ख़त्म कर दी है। आज देश पे जो कोरोना का संकट है उसके लिए ये काम नहीं कर रहे, उस पर कोई अस्पताल नहीं बन रहा है, लेकिन Rail बेच रहे हैं, एयरपोर्ट बेच दिए। तो आए दिन देश की प्रॉपर्टी बेचे जा रहे हैं। सालों ने इन्होंने शुरुआत की थी, लाल किला जो देश की अस्मिता है उसको किराए पे चढ़ा दिया था, आते ही देश पे चढ़ा, किराए पे चढ़ा दिया इन्होंने। ऐसी इनकी मानसिकता है। पैसा चाहिए, ये तो अपने माँ बाप बेच देंगे भड़वे, इनको सिर्फ पैसा चाहिए और अय्याशी चाहिए। आज देश में 140 करोड़ लोग हैं, लेकिन विरोध कितने करते हैं? मोदी के देश विरोधी गतिविधियों के खिलाफ कितने लोग बोलते हैं? ले देकर पंद्रह लोग बोलते, पंद्रह। क्या बाकी सारे हिजड़े हैं, शंड है? क्यों कोई कुछ नहीं बोलता है? क्या देश हमारा नहीं है? लेकिन कोई कुछ नहीं बोलता है, सब अपने अपने घरों में चुपचाप बैठे हैं, चाहे वो नेता हो, चाहे वो पार्टी हो, चाहे वो बाकी इस देश के युवा हो। हमारी बात आती है, अपनी बात आती है, स्वार्थ की बात आती है तो फिर हम ज़रूर बोलते हैं, लेकिन देश की बात आती है तो हम चुप हैं, डरते हैं, इतने बेबस हैं हम लोग जीने के लिए। वो तो अच्छा हुआ हमारा इंडिया चौहत्तर साल पहले ही फ्रीडम हो गया, स्वतंत्र हो गया। अगर आज की तिथि तक, आज की डेट तक अगर अंग्रेज़ हमारे देश में होते तो मुझे नहीं लगता आज के ज़माने के जो लोग हैं वो कुछ करते, कुछ करते ही नहीं है, चाहे देश का कुछ भी हो जाए, कुछ करते ही नहीं है, बोलते ही नहीं है, विरोध ही नहीं करते। सबको जाति और धर्म में, भाषा और प्रांत में इन दो हरामखोरों ने बांट दिया और हम हम लोग चुपचाप बैठे हैं। मुझे तो ताजुब है कि आज इस तरह की स्थिति देश में है, लेकिन फिर भी साले आज भी सेवेंटी परसेंट लोग इसके भक्त बने पड़े हैं। कौन सी घुटी दी है इन्होंने, कौन सी दवा पिलाई है लोगों को जो आज भी इनकी भक्ति करते हैं।
बेअकल है, बददिमाग है, जिनको सोच ही नहीं है, वो इनके भक्ति में लीन है आज भी। <clears throat> कैसा क्या होगा इस देश का? ये लोग अगर आए दिन नीति आयोग के साथ मीटिंग करके क्या क्या बेचना है, क्या बेच सकते हैं, इसी तरह की अगर मीटिंगें करते रहे और बेचते रहे तो भिखारी बन जाएगा देश। आज देश में उद्योग खड़ा किया नहीं जा रहा है, बल्कि उद्योग को गिराया जा रहा है, बर्बाद किया जा रहा है। आज रोजगार नहीं है, कोरोना की महामारी फैली हुई है, सारा देश परेशान है और इनको देश की प्रॉपर्टी बेचने की पड़ी है। आज जितने भी रेलवे की प्रॉपर्टी है, ज़मीन है, पटरी बिछाई है, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा हुआ है, वो अरबों रुपए का है, खरबों रुपए का है। हमारे बाप दादाओं के टैक्स से बना है, मेहनत से बना है। और ये दो हरामखोर उसको ऐसे ही सस्ते दामों में किसी की नीड किसी को बेच देंगे, जैसे इनके बाप की प्रॉपर्टी है। जो देश को आंकड़ा दिखाई देगा कि इतने में बेचा है, वो झूठा आंकड़ा रहेगा, उसके ऊपर से जो लिया जाता है और उसी के लिए ये लोग बेचे जा रहे हैं, करप्शन के लिए बेचे जा रहे हैं। एक तरफ मोदी बुलेट ट्रेन ला रहा है, क्योंकि उसमें भी पैसा है, चार गुना बजट बताया जाता है, आधा पहले साइड कर लिया जाता है और उसके बाद देश के ऊपर कर्जा करके बुलेट ट्रेन चलेगी। दूसरी तरफ रेलवे बेची जा रही है। किस तरह का काम है ये? ये मोदी को देश चलाने के लिए दिया था, ये बेचा जा रहा है, इसको लगता है कि मुझे देश बेचने के लिए दिया है, बेचा जा रहा है। अगर हम ऐसे ही चुप रहे, ऐसे ही सहते रहे, तो ये दोनों देश में कुछ नहीं छोड़ेंगे। जितना कुछ हमारे देश में बना बनाया है राष्ट्र की संपत्ति, वो हर चीज़ बेच देंगे। बहुत गलत हो रहा है साथियों, उसका विरोध करना ज़रूरी है। चुप बैठे रहे तो हमारे, हमारा कुछ नहीं बचेगा। हमारे हाँ, ये डाका हमारे घर पर भी डाले जा रहा है, हमारे जेब पर भी डाले जा रहा है, सिर्फ हमको समझ में नहीं आ रहा है। चाहे नोटबंदी हो, जीएसटी हो, उसके माध्यम से हमको भी इसने लूटा है। जो टैक्सेस बढ़ा है उसके माध्यम से हमको भी इसने लूटा है। आज जो हालात है वो बहुत बुरे हालात है पूरे देश के, और उसकी वजह ये सिर्फ अकेला आदमी है, मोदी। देखिए, थोड़ा सोचिए देश के बारे में। सिर्फ अपने मतलब के लिए जीना भी कोई जीना नहीं है। थोड़ा विरोध करिए, थोड़ा मुंह खोलिए, थोड़ी अपनी भावनाओं को व्यक्त कीजिए, ताकि देश को पता चले, इन दोनों को पता चले कि नहीं देश विरोध में जा रहा है। वैसे ये आपकी, आपकी राय लेते नहीं है और आप, आपको क्या तकलीफ हो रही है, आप क्या सोचते हो, उस पर भी ये लोग सोचते नहीं। इनको कोई लेना देना नहीं है किसी का, ये सुनते ही नहीं है। ये मोदी पत्रकारों के सामने कभी जाता नहीं, उनके सवालों के जवाब देता नहीं है। ये खाली मन की बात, मतलब मन की बकवास करता रहता है।
साथियों, बहुत हो गया, अभी घर से बाहर निक-, बाहर निकलने की ज़रूरत है और विरोध करने की ज़रूरत है जो ये लोग देश की प्रॉपर्टी बेचे जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि आप थोड़ा समझोगे, सोचोगे और अपनी सोच को बदलोगे और आपका खून भी खौलेगा देश के लिए, देश हित के लिए। शुक्रिया।